और साथियों, आज आपको लेकर चलते हैं हिमाचल प्रदेश के विश्व प्रसिद्ध कुल्लू दशहरे से जुड़े सबसे महत्वपूर्ण श्री RAGHUNATH MANDIR में। मान्यता है कि कुल्लू दशहरे को मनाने की शुरुआत इसी मंदिर से 17वीं शताब्दी में तत्कालीन राजा जगत सिंह जी द्वारा अपनी कुष्ठ रोग की बीमारी सही होने के उपलक्ष्य में की गई। ऐसा माना जाता है कि राजा जगत सिंह ने वैष्णव संत श्री कृष्णदास जी की आज्ञा अनुसार अयोध्या से भगवान श्री राम द्वारा निर्मित अपनी अंगूठे के आकार की उसी प्रतिमा को लेकर कुल्लू आए, जिनका उपयोग उन्होंने अश्वमेध यज्ञ के समय किया था। इस प्रतिमा के कुल्लू आते ही अयोध्या में मनाए जाने वाले सभी 42 उत्सव यहाँ भी मनाए जाने लगे। साधारण व्यक्ति वर्ष में केवल 5 बार ही इसके दर्शन कर सकता है। इसके अंतर्गत भगवान श्री राम को वर्ष में एक बार वन विहार के लिए, एक बार निर्जला एकादशी के दिन, विजयदशमी के दिन 7 दिन का लगने वाला एक उत्सव जो कि ढालपुर में लगता है। इसके अलावा फाग और बसंत पंचमी, बसंत पंचमी का मेला भी ढालपुर में ही लगता है। तो केवल 5 दिन ऐसे हैं जब आप इनके दर्शन कर सकते हैं। अन्य दिनों में आप इस मंदिर में तो आ सकते हैं, लेकिन उनकी जो मूल प्रतिमा है उसके दर्शन नहीं कर सकते। आप सामने देख सकते हैं ये मंदिर, अभी आपने रास्ता भी देखा। ये मंदिर मुख्य रूप से जो मुख्य मार्ग है हाईवे, उससे जुड़ा हुआ है। इसके लिए आपको कुल्लू से लगभग 1 किलोमीटर से कम मंडी की तरफ आना होगा और वहाँ से एक रास्ता ऊपर की तरफ कट रहा है, जहाँ आपने शुरू में भी देखा, आप उस ओर जा सकते हैं। मंदिर जो है आप देखें कि भगवान श्री राम रघुनाथ रूप में इन्हें जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये साकार रूप उन्होंने दैत्यों व राक्षसों के संहार करने के लिए लिया था। यह मंदिर कुल्लू का एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान है और इसकी अनूठी शैली आपको आकर्षित कर सकती है। इसके अंतर्गत आप देख सकते हैं कि पहाड़ी और पिरामिड दोनों प्रकार की शैली के अंतर्गत इस मंदिर का निर्माण किया गया है। ये सामने आप धर्म स्तंभ देख रहे हैं, इसकी विशालता धर्म को और ऊंचा उठाने और स्थापित करने के लिए की जाती है। इस पर भी बहुत सुंदर नक्काशी की गई है। भगवान श्री राम के अलावा यहाँ भगवान शिव भी सपरिवार उपस्थित हैं। तो कभी आप कुल्लू आएँ तो इस मंदिर के दर्शन करना ना भूलें।